दोस्तों, आप कभी दाल बाटी चूरमा और लिट्टी चोखा एक साथ खाए हैं? हमको पक्का विश्वास है कोनो नहीं खाया होगा, पर फिकर नॉट, ई पिक्चर में दोनों का फ्लेवर मिलेगा आपको। हाय फ्रेंड, मैं हूं मीता, welcome to filmy Mita. आज हम लाए हैं चौदह फेरे नाम की एक फिल्म जो जी फाइव पर आज आज रिलीज हुई है। इसकी कास्ट है Vikrantmassey, Kritikharbanda, गौहर खान, जमील खान, विनीत कुमार। इसके डायरेक्टर है देव्यांशु कुमार। इस फिल्म की ड्यूरेशन 111 मिनट है। आईएमडीबी वाले इसको 7.4 स्टार दिए हैं। ये एक कॉमेडी ड्रामा मूवी है जिसमें कॉमेडी तो कुछ खास नहीं है पर ड्रामा भर भर के है। आइए पहले स्टोरी जान लेते हैं। वैसे स्टोरी तो फिल्म के ट्रेलर में ही बता दी गई है, बस उसी स्टोरी को फिल्म में डिटेल से दिखाया गया है। स्टोरी सुनने के पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए और बेल आइकनवा दबाना मत भूलिएगा। ये कहानी है संजय सिंह और आदिति की। ये दोनों दिल्ली में एक साथ रहते हैं और एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं जहां उन्हें प्यार हो जाता है और अब एक ही कंपनी में दोनों जॉब भी करते हैं। पर इनकी लाइफ इतनी आसान है नहीं जितनी कि दिखती है। इनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इन दोनों का अलग-अलग कास्ट और स्टेट से होना। जहां संजय लाल सिंह बिहार जहानाबाद के राजपूत फैमिली से हैं, वहीं अदिति जयपुर के जाट परिवार से। दोनों के परिवार वाले कास्ट सिस्टम को बहुत मानते हैं और उनके खानदान के जो बच्चे सिस्टम को नहीं मानते उन्हें ऑनर किलिंग के नाम पर मार दिया जाता है। अदिति इन सबसे दूर जाना चाहती है, इसलिए अपने बॉस को दोनों का ट्रांसफ़र यूएस करने को कहती है। पर हमारा हीरो भागने में विश्वास नहीं रखता, इसलिए अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर एक प्लान बनाता है जिसमें पहले वो अदिति को राजपूत बनाकर उसकी फैमिली से मिलवाता है और फिर खु-, फिर खुद जाट बनकर अदिति के घर वालों से मिलता है। अब दोनों की दो-दो शादियां फिक्स हो जाती हैं, जिसे करवाने में संजय अदिति के ऑफिस वाले और उनके सारे दोस्त उनकी हेल्प करते हैं। अब ये शादियां कैसे होती हैं, क्या-क्या ड्रामा होता है, क्या-क्या रुकावटें आती हैं, क्या ये चौदह फेरे वाली शादी हो भी पाती है या नहीं, ये सब जानना है तो ये मूवी देखें। मैं ये नहीं कहूँगी कि ये बहुत कमाल की मूवी है, पर हाँ एक बार तो देख ही सकते हैं। चलिए अब फिल्म के गुड एंड बैड पॉइंट्स की बात करते हैं। गुड पॉइंट्स, कास्ट। कास्टिंग में सबसे पहले आते हैं हमारे हीरो Vikrantmassey, जिन्होंने संजय सिंह का रोल प्ले किया है। ऐसे तो इनकी एक्टिंग हर फिल्म में कमाल की होती है, पर यूपी बिहार के एक्सेंट वाली फिल्मों में तो पूरी जान डाल देते हैं। इस फिल्म में भी शानदार एक्टिंग किए हैं विक्रांत बाबू। कृति खरबंदा गजब की खूबसूरत लगी हैं, उनका काम भी अच्छा है, पर उनके डायलॉग्स को सुनकर बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि ये मारवाड़ी फैमिली से हैं। फिल्म में जब अदिति बताती है कि वो जयपुर से है तो हमें पता चलता है कि वो मारवाड़ी फैमिली से हैं।
जमील खान ने दोनों के नकली बाप का रोल प्ले किया है, जिसे उन्होंने अच्छे से निभाया है। फिल्म में गौहर खान भी हैं, उन्हें दोनों की नकली माँ का रोल प्ले करने को मिला है, जिसमें उन्होंने अच्छी ओवर एक्टिंग की है। भोजपुरी और मारवाड़ी डायलॉग सबसे ज़्यादा गौहर को ही बोलने को मिले हैं, लेकिन उनके ऊपर एक भी सूट नहीं करता है। बाकी सभी कलाकारों ने भी अच्छा काम किया है। संजय सिंह की मां का रोल जिन्होंने किया है, उन्होंने हसीन दिलरुबा में भी Vikrantmassey के कैरेक्टर की मां का रोल प्ले किया था, पर ये दोनों कैरेक्टर बिल्कुल ऑपोजिट हैं। उस फिल्म में इन्होंने अपने ह्यूमरस डायलॉग से हमें बहुत हंसाया था, पर यहाँ उन्होंने एक सीधी सादी प्यारी सी माँ का रोल बहुत अच्छी तरीके से निभाया है। डिटेलिंग, फिल्म में जो शादी के सीन्स हैं, खासकर बिहार की शादी के रिचुअल्स को काफ़ी डिटेलिंग के साथ दिखाया गया है, जो देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। कहानी, कास्ट सिस्टम और ऑनर किलिंग जैसे सीरियस सब्जेक्ट को लेकर एक हल्की फुल्की ड्रामा फिल्म क्रिएट करना तारीफ के काबिल है। ऐसे कहानी नई नहीं है, पर जिस तरह प्रेजेंट किया है वो नया सा लगता है। बैड पॉइंट्स, सॉन्ग्स, इस फिल्म के सॉन्ग्स कुछ खास नहीं हैं। यहाँ पर ये फिल्म पूरी तरह से मात खा जाती है। वैसे तो शादी के फंक्शन में कुछ सॉन्ग्स हैं, पर उन्हें सुनकर ज़रा भी मज़ा नहीं आता। सॉन्ग्स और बेहतर बनाए जा सकते थे। क्लाइमेक्स, फिल्म का क्लाइमेक्स थोड़ा और बेटर हो सकता था। जब फिल्म की शुरुआत में घर वालों को इतना खतरनाक बताया गया है तो क्लाइमेक्स इतना ठंडा क्यों है भाई? ये चीज़ थोड़ी खटकती है। ओवरऑल ये एक देखने लायक एंटरटेनिंग फिल्म है, जिसे एक बार तो देख सकते हैं। मैं इस फिल्म को फाइव में से थ्री स्टार देती हूँ। ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching, bye bye.